बिहार में एक बार फिर से NDA की सरकार बन गई है। सरकार बनते ही एक बार फिर से नीतीश कुमार पूरे एक्शन में नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि बीते दिन जहां नीतीश मंत्रिमंडल में विभागों का बंटवारा किया गया, जहां उसमें फिर से एक बार नीतीश कुमार की चलती हुई दिखाई दी, वहीं एक बार फिर अब बिहार में नीतीश कुमार एक्शन में नजर आ रहे हैं और नीतीश कुमार ने इस बार बिहार में 4 आयोग को भंग कर दिया। बता दें कि बिहार में महादलित, अति पिछड़ा के साथ साथ 4 आयोग को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा भंग किया गया है। सरकार बदलने के बाद सभी सदस्य और अध्यक्ष इस विभाग में जो थे उनको हटा दिया गया है। कई आयोग को भंग कर दिया गया। बिहार की NDA सरकार ने महादलित, अति पिछड़ा समेत 4 आयोग को भंग कर दिया और इसके अध्यक्ष और सदस्य अब पदमुक्त कर दिए गए हैं। इसे लेकर के आदेश जारी किया गया है। Bihar Sarkar ने 4 आयोगों में नियुक्त किए गए तमाम पदाधिकारियों को उनके पद से अब विमुक्त कर दिया है। इस संबंध में सामान्य प्रशासन विभाग ने 2 फरवरी को अधिसूचना जारी कर दी। अधिसूचना के मुताबिक अति पिछड़े वर्गों के लिए राज्य आयोग के अध्यक्ष, उनके 4 सदस्य और महादलित आयोग के अध्यक्ष को पद से विमुक्त कर दिया गया है। आपको बता दें कि महागठबंधन की सरकार में ये आयोग थे, इसमें कई तरह के उनके मंत्री और लोग शामिल थे, जिसके बाद अब नई सरकार बनने के बाद एक बार फिर से नए सिरे से नीतीश कुमार इस पर काम करेंगे, जिसको लेकर के फिलहाल इसको भंग कर दिया गया है। बताते चले कि सरकार ने अति पिछड़ा आयोग, महादलित आयोग, राज्य अनुसूचित जाति आयोग और राज्य अनुसूचित जनजाति आयोग को भंग किया गया है और अब बिहार में नए सिरे से आयोगों का पुनर्गठन होगा। BJP के सरकार में शामिल होने के बाद ये समीकरण जो है वो बदला है। इससे पहले जिला 20 सूत्री समितियों को भंग किया गया था। बिहार में अभी हाल ही में सियासी उलटफेर हुआ। JDU ने खुद को महागठबंधन से अलग करके महागठबंधन की सरकार गिरा दी। नीतीश कुमार एक बार फिर से NDA के साथ नजर आए और एक बार फिर से बिहार में NDA की सरकार बन गई। BJP की तरफ से 2 डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा को बनाया गया। वहीं एक बार फिर आरजेडी समेत महागठबंधन कुनबा विपक्ष में बैठा हुआ नजर आ रहा है। इसी बीच सरकार बनने के बाद लगभग एक हफ्ते तक विभागों का बंटवारा नहीं हुआ, जिसको लेकर के कई तरह की हलचल तेज थी। बीते दिन नीतीश मंत्रिमंडल में विभागों का बंटवारा भी कर दिया गया और अब नीतीश कुमार ने बड़ा एक्शन लिया है। पटना से संवाददाता शशि भूषण कुमार की रिपोर्ट, Bihar Tak.